कि हमने एक बात की थी कि हमारे पास जो बूलियन एक्सप्रेशन है बूलियन एक्सप्रेशन को दो फॉर्म्स में हम लिख सकते हैं या कनवर्ड कर सकते हैं ऐसे की थी कि पहले जो हमारे पास थी सम प्रॉड़क्ट टर्म यानि सम प्रॉड़क्ट फॉर्म और दूसरे हमारे पास form जो थी वो product of sum यह सम का product हमारे पास पहली जो term थी वो थी sum of products उसको हमने understand कर लिया अब हमारे पास जो next है वो यह है product of sums ठीक है हमारे पास दो यह दो से ज्यादा sums का product उससे जो expression generate होगा उसको हम कहते हैं product of sum और यहाँ पर आपके पास कुछ examples हैं जिन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पहले पहली example है उसमें दो सम है जिनका product है product of two sums product of two sum terms कौन-कौन से sums ए कंप्लिमेंट प्लस बी और दूसरा आपके पास यह bracket में जो लिखा हुआ है एक प्लस बी कंप्लिमेंट प्लस सी तो इस तरह से आपके पास product of two sum terms इसी तरह यहाँ पर product of three sum terms और यहाँ पर कि इस example में देखें कि इस example में हमारे पास product of three terms three sum terms ठीक है तो यह हमारे पास format है product of sums में sums का हमारे पास format है इसमें हमारे पास जो terms हैं वो single variable पर भी मुश्टमिल हो सकती है लाइक दिस एक कंप्लिमेंट है यह simple a और bracket में आपके पास एक सम टर्म है और दूसरी सम टर्म क्योंकि एक कंप्लिमेंट यह simple कोई भी variable है उसके साथ अगर zero add कर दिया जाए तो उसमें चेंज आता है कोई अगर किसी term में zero add तो कोई चेंज आता है उसमें इस तरह से हम अगर लिखना चाहें ए प्लस zero तो answer किसमें होता है एक एक एक्वल होता है हिए और कीट हिए आई इसकिन प्लस प्लस जी ओऊ है लिखने लिखने लेक्ны है एक front कि हम भी एक चाहते हैं आले सो यह सम्टर्ण बन गई है यह है इसको इस तरह से लिख लए वे एप लिख सकते हैं ए प्लस 0 तो लिहाज़ा यह भी आपके पास ऑप संब टर्म है तो आपके पास सिंगल एक वेरियेबल भी हो सकता है सम टर्म के अंदर उसी तरह जिस तरह से हमने सम अफ प्रॉडक्स को देखा था कि उसके अंदर आपके पास जो कंप्लिमेंट है यहां बार है वो एक से ज्यादा वेरियेबल पर नहीं आ सकता प्रॉडक्ट टर्म के अंदर एक से ज्यादा वेरियेबल पर नहीं आ सकता इसी multiple variables के उपर यह बार अब यूज़ नहीं कर सकते तो इसके लिए आप क्या चीज़ यूज़ करेंगे कि इसको resolve करने के लिए क्या चीज़ यूज़ करेंगे boolean algebra में डी-morgan theorem ठीक है डी-morgan theorem को आप यूज़ कर सकते हैं जिसमें इसको resolve कर सकते हैं अच्छी नेक्स हमारे पास है implementation of force पोस प्रॉड़क ओफ सम एक्स्प्रेशन आपको पता है कि इंटर्नल जो टर्म्स हैं वो सम के उपर बेस कर रही हैं और सम के अंदर कौन सा अप्रेशन परफार्म होता है और operation ऐसे ही ना सम के अंदर सम को perform करने के लिए हमारे पास operation जो होता है logic gate जो यूज़ होता है वो और gate यूज़ होता है और operation कौन सा होता है और operation जिसमें हमारे पास answer one किसी भी combination से आ सकता है लेकिन zero कब generate होता है जब तमाम input आपके zero हों ऐसे ही है और operation में आपका answer zero सिरफ उसी वक्त आएगा जब तमाम input zero होंगे otherwise answer one आता है और end operation में आपके पास output one का बाता है जब सारे input one होंगे और बाकी तमाम में output zero आता है बाकी तमाम combination में output zero आता है ऐसे ना जी सर तो लहाज़ा आपके बाद जो product of some terms है उसको implement करने के लिए आपने जो logic gate यूज़ करने तो इंटर्नल जो टर्म्स हैं जैसे यह आपके पास यह टर्म्स है इनमें कौन सा operation परफॉर्म हो रहा है प्लस का अब प्लस कहते है और operation को तो इसके लिए और स्वीर यूज़ करेंगे करेंगे हैं और यहां पर यहां पर बीब और इसका जो आउट पुट है एसका जो आउट पूट है ऐजिए इंपुट के और पर एंड गेट में पास आउट होंगे और एज होल एक्सप्रेशन का ओपुट जनुरेट होगा इसका मतब्द यह है कि आपके पास और गेट और एंड गेट को अप्लाई करते हुए आप प्रॉड़क ऑफ सम्पो इंप्लिमेंट कर सकते हैं प्रॉड़क ऑफ इसके लिए और गेट और यहां पर यूज किया और इन तमाम के दर्मयान में मल्टिप्लिकेशन यह निए डॉट प्रॉड़क्ट है अब यह एंड प्रेशन अप्लाई हो रहा है तो एंड अप्लाई करने के लिए आपको एंड गेट चाहिए और उसके थीन टॉट तो त्री इंपूट और जो तीनों इंपूट है वह बेसिकली आउटबूट है इन और गेट्स की ठीक है इससे जो आपके पास जो रिजर्ट होता है ऐसे होल पूरे उसफ्रेशं का रिजल्ट होते है जिसको हम क्या बोलते हैं प्राड़क ओफ सम्मस पराड़क प्राड़क ऑफ एक्सक्रेश्न है лиर अधि अजिस तरह से हमने लांस लेक्चर में आपर स्टायंड किया था कि हमारे पास जो last lecture में हमारे पास था sum of products आज की lecture में हमारे पास है product of sums ठीक है तो उसमें हमने यह देखा था कि जो जो term ऐसी term जिसमें expression की domain के तमाम variable ना हो तो उनको को हम कहते हैं non-standard terms ऐसे ही ना non-standard terms कौन सी थी non-standard terms हमारे पास और तर्म सेट ऑफ वेरियेबल ना हो इसी तरह यहां पर भी हमारे पास अगर आपके पास एक term में जो के सम टर्म में उसके अंदर तमाम variable ना पाए जाए जो expression की domain में पाए जाते हैं तो वह हमारे पास non-standard term के लाएगी अब यहां पर देखें यह पूरा expression एक दिया हुए product term में दिया हुए product of some terms तो इन में आप बता सकते हैं set of variables क्या बनेगा इसका यह domain इस पूरे expression की क्या बनेगी a b c d a b c d ठीक है तो पहला पहला जो आपके पास पहली जो term है जो पहला sum है पहली जो term है उसमें एक missing है कौन सा variable missing है d missing है और इस second में c और ठर्ड ठर्म आपकी complete है ऐसे ना यह सर तो इसका मतब यह हुआ कि यह पहली दो टर्म्स आपकी non-standard टर्म्स है और तीसरी टर्म्स जो है यह आपकी standard टर्म में यानि इस टेंडर फॉर्म में है ऐसे ही है यह सर अच्छा यहां तक clear तो standard form में लाने के लिए हम क्या करेंगे इसके अंदर डी होना चाहिए और इसके अंदर सी होना चाहिए तो तब standard form बनेगी ना अच्छा अब आपको पता है कि आप अगर किसी यूं कहलें कि अगर आपके पास बी है और बी में आप जीरो एड़ करते हैं तो कोई चेंज आता है अच्छा अब बी को as it is दिखते हैं और प्लस जीरो की जगह पे डॉट एक कंप्लिमेंट लिख सकते हैं रूल के मताबिक लिख सकते हैं ना अग्येरुünüz ऐब आपके सब्सक्राइब दो सबस्क्राइब अग्यां जीरोगा रूरेट प्लिमेन्ट आपके के मताविक जो बारे रूल्स आपने पढ़े थे उसमें देख लिजीगा रूल नंबर क्या है इसका से यहां कोई सैवन को भी इसमें देख ली जगा रूल नंबर इसका उसके मताविक हमारा आंसर जो है वो सेम रहेगा उसमें चेंज नहीं आएगी फिर एक और हमने रूल पढ़ा था जो लास्ट रूल था उसमें हमने ये पढ़ा था कि आपके पास इस तरह से सिच्वेशन है तो रूल नमबर 12 के मताबक आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं प्रॉडक्ट फॉर्म है प्रॉडक्ट फार्म में अब लिख दें डी प्लस ओं कि ए कंप्लीमेंट यां एक प्लीमेंट आए कंप्लीमेंट प्लस दी इस तरह से लिख सकते हैं इसको ए ठीक है रही है यहां पे यह रूल नमबर 12 एस सर्द कि हैं अच्छा यहां पर देखें हमारे पास पहली दो सम टर्म नॉन्स्टेंडर तो इसमें आप क्याैंगे इसमें Zero Add कर दें इस पहली टर्म के अंदर प्लस जीरो कर दें भांध कर सकते आगा इसमें जेरो lider कर सकते है ना तो यहां पर देखें जब आप जीरो एड करेंगे तो जीरो को आप लिख सकते हैं मिसिंग टर्म के साथ जैसे यहां पर मिसिंग क्या है तो आप उसको जीरो को चेंज कर सकते हैं और यहां पर इस पर लिख सकते हैं जीरो की जगह पे सी डॉट सी कंप्लिमेंट तो उस तरह से आप फिर रूल नबर 12 को यूज करते हुए आपके तमाम जो टर्म्स हैं वो आपके स्टेंडर फॉर्म में आ जाएंगी जैसे यहां पर देखें यह कुछ स्टेंडर फॉर्म में उन्होंने तीनों टर्म्स को लिखा है ठीक है यह स्टेंडर फॉर्म में मैंचेंड किया है यह उसको स्टेंडर फॉर्म में किस तरह से लिख सकते हैं यानि तीनों टर्म्स में के अबिसी डी यूज्व हूएं यानि पूरी डुमेर्ट के तमाम अलफाबेट यूज्व हूएं और अगर आप कनवर्जन में देखें तो आपने कनवर्जन में आपने अभी देखा है अभी मैंने आपको बताया कि आपने जीरो एडड़ करते हैं तो कोई चैंज नहीं संब टंब करदेगा और ये काम उस वकत तक आपने करना है जब तक तुमाम माँ के यह देख लेंट जाया एन यह देख लूआ कम यह va has a bầy जी संग ना तो आप इसमें प्लस जीरो करके दी डॉट दी कंप्लिमेंट अच्छा अब रूल नूमर टोव गया कहता है कि अगर आपके पास यह शेप हो ए प्लस बी सी ओ ए प्लस बी सी ओ तो आप इसको लिख सकते हैं और दूसरा एप्लस सी कि असह तरह से लिख सकते हैं यह आपका हो गया एसँ नाल सकते हैं दो हनुद सकते हैं एक के साथ और एक डी कंप्लिमंट एक इक कंप्लिमेंट के साथ इस रूल को देखें यह सर रूल नमर 12 देखते हुए आप यहां पर रूल नमर 12 अप्लाई कर दें तो इस एक टर्म की कितनी टर्म्स जनुरेट हो गई दो एक दी के साथ और एक डी कम्प्लीमेट के साथ ही कैं और इस केस में कौन से मिस है एक यहां पर एक लिए डॉट कम्प्लीमेट लिए यह अब आपका बन गया है यह इसको आप A कंसिडर करें इस पूरी टीनों टर्म्स को इसको A कंसिडर करें और यह आपका BC है पहले B के साथ फिर C के साथ पहले A के साथ हो जाएगा फिर A कंप्लिमेंट के साथ एक्सपड़ प्सपआरां एक्सपरेशन रूल मीट ल सबस्वेस्ट अज़्ण को गया आग को घिंटिक हो गया यह भी आपकी सब्स्रेंडर पॉर्म मेह प्लाइगा इस्का फिक करूंत प開व्घल चाहिए आपके सामने एक और रिलेटेड प्रॉब्लम है इसको भी आप कर सकते हैं इसमें क्या कमी है इसमें किस चीज की कमी है पहली टाइम में कि कमी है यहां पर इसको सी के साथ कर दें सी डॉट सी कम्प्लिमेंट इसको आप एडॉट एक कम्प्लिमेंट के साथ कर लें यह सर्ण नेक्स है वहां पास बाइनरी रिप्रेजेंटेशन अवव स्टेंड शंब्लम हमारे पास कोई भी सम्टर में उसकी बाइंड रिप्रेजेंटेशन सम्टर में के आपने निकालनी है तो आपको पता है कि समने आंसर जीरो सिर्फ एक फिपने खिंपिने एक और बाकि तमाम combination में answer one आता है. जिरो कब आता है some term में? जब तमाम zero होगे. जब तमाम input zero होगे. ऐसे ना? पूर्डीक टर्म ने product term पड़ी थी ना? तो product term में one उसकी आता है जब आपके पास तमार input one होंगे. और बाकि तमाम zero होते हैं. जबके some term में क्या होता है? आपका बाकी तमाम में answer one आता है और zero का बात है? जब तमाम input zero होंगे ऐसे ना? जब तमाम input zero होंगे इसका मतब अगर आप expression को देखे इस expression के अंदर, some term के अंदर इस पूरे some term का answer अगर zero आप लेना चाहते हैं तो इसका मतब तमाम input 0 होने चाहिए तो इसका मतब यह है कि A तो 0 है simple B आपके पास 1 होगा जो के complement उसको convert कर देगा 0 में C आपके पास 0 D आपके पास 1 होगा जो के complement उसको 0 में convert कर देगा तो आपके पास answer as a whole 0 आएगा तो लहाज आपके पास B A B C D की value क्या होगी A 0 B 1 C 0 D 1 यह combination आपका use होगा जिस पर answer आपका 0 होगा ठीक है यह अगर आप truth table आप देखें तो truth table में आपके पास क्या होता है आपके पास तमाम input variables होते हैं A B C और यह D ठीक है अगर आप इनकी value देखें तो answer आपका इसको answer में हम इसको इस तरह से करते हैं X X answer है हमारा Let's say A की value 0 B की value अच्छ जी कहां तक बटन प्रेस हुआ है अच्छ यहां पे हैं A की value 0 B के value 1 C की value 0 और D की value 1 तो then answer आपका क्या आता है 0 आ रहे है कि अच्छ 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 इसकी इस combination पर answer 0 है बागी तमाम पर answer 1 ना आएगा बात फालूाओं कि यह a में हमारे पास जो टर्म है कि कुंप्लीमेंट वार्म में है ओ ठीक है हमारे पास कम्प्लीमेंट फार्म में है अच्छा यहां तक लेयर को गया यहां पर एक्जेंपल देखें इनकी वैलियों फाइंड ओट करें determine the binary value of variables for which the following standard product of some terms expression is equal to zero तो zero कब होगा जब कोई एक expression zero के equal होगा प्रॉडट्ट है ना प्रॉडट्ट में एक भी जिरो होता है तो फिर इसे whole expression का answer के आता है जी जी रोगा तो वह कहते है जीरो answer लाना है यहां तो यह 0 होना चाहिए यहां फिर यह 0 होना चाहिए यहां फिर यह 0 जिरो होती है तो इसमें A B C D की वैलियो क्या होगी? जिरो 성 माम की वैलियो गाल होगी और अगर ये टर्म जिरो होती है तो Alt होगी ए वांग एसे होल जीरो चाहिए हमें तो जीरो एकाई बालियो जीरो एक बेलियो एक वांग क्योंकि कम्प्लिमेंट पर सी की वेलियो और इस केस में इस टर्म के साथ सारे वानना होने चाहिए ठीक है समझ आईए कि क्योंकि सम में आपका आंसर जीरो एक कंबिनेशन पर रहता है बाकी तमाम कंबिनेशन पर आंसर वान आता है इन्पुट वेरियबल्स के बिहाब पर जितने भी कंबिनेशन बनते हैं तो सम टर्म में आपके पास आंसर जीरो एक ही सूरत में आता है जब तमाम इन्पुट जीरो होंगे अधर वाइज आंसर वान होता है आपने पढ़ा हुए और और गेट को यह और ऑप्रेशन को पढ़ा हुए तो यह आपके सामने इस तरह से स्लूशन है इसका और रूलेटिट प्रॉब्लम भी दी हुई है जिसको आप देख सकते हैं तो यहां तक आपका होगे आप प्रॉ करने है though the sum of product को यह इनि स्टंडर समफ प्रॉड़क को किस में कि standard में प्रॉड़्य प्रॉड़क्त क्रॉड़क करने है अच्छा अब अब जहन में रखें कि हमारे पास बाइनरी वैलियो केल्कुलेट करना आती है हमें कि हर एक्सप्रेशन की बाइंडरी वैल्यो केल्कुलेट करना आती है न यह सर आपने यह देखा है कि आपके पास जब सम होगा तो सम जीरो के इक्वल कब होगा जब आप तमाम इंपुट जीरो होंगे यह आपने देख लिए और अगर आपके पास प्रॉड़क्ट है उसका प्रॉड़वर भाण हो इसका अंसर वान हो जब तमाम ब्वान होंगे ऐसे नड़ अच्छा अग्शा समप्रॉड़क्ट टरम है स्टैंडर समप्रॉड़क्ट time मैं उसकी जितनी बी बॉईनरी वैल्योग उसकी जितनी भी बैंदरी वैल्योज हैं वो उसके equivalent यह नहीं हमने convert करना है SOP को POS में in standard SOP को convert करना है standard POS में अब इस में जितनी भी terms है इसमें जितनी भी terms है उसकी कुछ binary values जग्रेट होंगी नवा इसम्टक में कुछ binary value जन्ट पर सबतों वह भी हर अज़ प्राइब का का कि उसका इसके इक प्रॉलेट होगा इसके इक्पलेंट प्रॉजवें थोगा उसमें वह एज़ा नहीं होगी कि वह इस दनी होगी जो इदर नहीं होंगी वह इदर होगी दवारा जो वाहिंद्री वैलियो और प्रोडक्स की जनरेट होगी सम और समोफ प्रोडक्स के अंदर, सम अल्फाबैट की जो वैलियो जनरेट होती है वो यह उसके एक्वल disparities में नहीं होगी और जो इसकी वैलियो नहीं होगी वह इसकी वैली ओगी और आगर जो इसकी वैल्यों वह हो इसकी नहीं होगी बाद फाली ए लोगी ए ऑक इसकी स לאर्ख को समझत आये है इस्को करा मिया मैं यह इत्यजू मैने यह बात हमने कल लेक्टिर पड़ा था जिसमें हमने प्रॉडक्स का सम निकाला था जैसे आपके सामने एक एक एक्जेंपल 4.19 यह प्रॉडक्स का सम सम क्रणक का साम है तो सब से पहले यह देखें कि इसमें कि इतने कितने वेरियबल्स क tua 410 वेरियबल in वेरिबिल के भी आफ पर इंपूड कंबिनेशन कितने बनेंगे? टू रेस टुबाव थ्री? यॉख़? टू रेस टुबाव थ्री? एट, शरर. एट बनेंगे ना? एट कंबिनेशन बनेंगे? जी सर्थ. अच्छा. अब एक combination is turn कोगा एक combination is turn कोगा और एक combination turn कोगा और एक combination is turn कोगा ऐसे नог आए रितरीज कितनी टर्म्स है यहाँ पे जीजियिए यह जैननी 8 combination lg पांच टर्म आपनारे सामने लिख़्े होने तो रिमेंग हमारे बस ठ्री कंबिनेशन बचेंगे ना सब्सक्राइब यह नहीं रांब दी सब्सक्राइब वो त्री कौन कौन से होंगे अब आपको पता है कि ये इसका अंसर वान कब आता है जब ये तीनो वान होंगे ए बी सी वान होंगे ऐसे ना जी सर इसका अंसर वान कब आएगा जब बी जिरो होगा और ए और सी वान होगा बिल्कु ठीक है और इसका अंसर वान कब आएगा जब A-0 होगा B-C-1 होगा इसका अंसर 1 कब आएगा जब A-C-0 होगे और B-1 होगे और इसका अंसर जब 3-0 होगे जब 3-0 होगे इसका मतलब इसका कंबिनेशन बनता है 0-0-0 ठीक है यानि ABC ये कंबिनेशन और इसमें 0-1-0 यही आपने बताया ना और इदर 21011 और इदर 101 101 और यहाँ पे 111 यह combination आपने बताए है इसी ना जी सर्थ अब यह SOP में है SOP में है यह तमाम combination यह तमाम values किसमें है SOP में इसमें कौन-कौन से combination नहीं है इसमें कौन-कौन से combination नहीं है यह देखें यह 0 है यह 2 है यह 3 है और यह 7 value अगर decimal form में देखें तो आपके पास 8 combination है ना तो 8 combination हमारे पास बनते हैं 0 से लेकर 7 तक values 0 से 7 तक values बनती है ना 8 combination 0 है 2 है 3 है 5 है और और कौन से 7 missing कौन से हैं missing है आपके पास missing है missing है missing are 1 sorry 1 2 है 4 है फोर और पाइफ है उसी कोंसे मिसिंग है वन फॉर इसको हम कैसे लिखते हैं जीरो जीरो वान और इसको कैसे लिखते हैं फॉर को वान जीरो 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 और सिक्स को कैसे लिखते है जीरो जीरो है है वान वान जीरो जीरो यह म disp नहां अ है यह सश्षिक्त ना इसका मतल्ख यह वाले जो सब्सक्राइब, कम्बीनेशन यह वाले जो बैनरी वैलियू रहें वो इसमें होगे यह समें हैं चलंक है कि अब स्थाइब करने हैं तो अभी दिखें आपके सामने मैंने तीन आपके सामने लिख दिए तो यह combination आप देख सकते हैं यह अभी मुझे लिखवाए और यह मैंने यहां पे लिख भी दिए और आपके सामने यहां पे लिखे तो रिमेनिंग कौन से वान एसे यह आप ने यह देखने जो जो दूसरे एक्सप्रेशन में पाए जाएंगे दूसरे एक्सप्रेशन में पाए जाएंगे अब यहां पर देखें अब 001 को हम किस तरह से लिख सकते हैं product form में प्रॉडक्ट फॉर्म में हम क्या वेरिफाई करते हैं आंसर जीरो कब होता है जब सारे ही जीरो हो जीरो हो तो इसमें जीरो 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 हो गया और वान आप गया सी कमप्लिमेंट आप यहां पे पहला वान है यह कंप्लिमेंट बाकी जीरो जीड़ोबी सी मपली और यहां पर दो आणने है तोि पहले दो टर्म के ऋपडी मेंट है क्योंकि a plus b plus c is equal to zero उस वक्त होगा जब तीनों की वैलियो जीरो होंगी तो तीन बच गई हैं आपके पास तीन मिसिंग वैलियो हैं उसके भिहाब पर आप उसको कनवर्ट कर सकते हैं सम ओफ प्रॉड़क को कनवर्ड कर सकते हैं प्रॉड़क ओफ सम में कि यह पूरा एक्सप्रेशन यह पूरा एक्सप्रेशन की स्प्रेशन के इक्वल हो Advanced प्रॉड़क प्रॉड़क सम के ससाम कई । कैसे निकाल है मिसिंग वैलियू से और उसके बाद कंसेप्ट क्या है हमारे पास जीरो कब आएगा साम में जब तीनों यह सारे इंपुट जीरो होंगे है ठीक है कि यह सर्थ नेक्स आपके बास एक्सरसाइज इस एक्सरसाइज को आप परफॉर्म कर लीजेगा फिर हम देखेंगे के बुलियन एक्सप्रेशन और टेबल को लेके चलेंगे है ठीक है कि कोई क्वेस्चन है तो बता दें लास्ट मिनिट है आपके पास कर दो